आज हम लोग Compound Interest का चौथा क्लास करेंगे और आज की क्लास को देखने से पहले आपको जरूरी है कि सबसे पहले पहला और दूसरा क्लास को देखना चाहिए, ठीक है। पहला क्लास में मैंने आप लोग को बताया था कि दो वर्ष का C I कैसे निकालते हैं और दूसरा क्लास में हम लोग सीखे थे तीन वर्ष का C I कैसे निकालते हैं। तो यह दो क्लास दोस्तों अगर आप लोग देख लेते हैं तो इसे समझने में आसानी होगा। तो स्वागत है आप सभी का success class twenty two में। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो आज की क्लास को शुरू करने से पहले यह दो बातें जो आप लोग को आना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आप लोग को यह पता होना चाहिए कि पाँच परसेंट की दर से और दस परसेंट की दर से, तो यह जो दो तरह का दर है आपको इस दो तरह के दर से आपको क्वेश्चन अक्सर देखने को मिलेगा। तो यह दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष का जो C I होता है और S I जो होता है वह दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए किस तरह से निकालते हैं, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों मैंने आप लोग को बताया था कि सबसे पहले आपको पहला और दूसरा क्लास को देखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को याद रखना है कि पाँच परसेंट की दर से जो दो वर्ष का S I होता है वो आपको होता है दस परसेंट का और C I होता है आपका दस पॉइंट टू फाइव परसेंट का। यह हो गया S I और यह हो गया आपका C I. और S I और C I का जो अंतर होता है पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष के लिए वो आपका होता है zero point two five percent. उसी तरह यहाँ पर आपका तीन वर्ष के लिए, तो तीन वर्ष के लिए दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि पाँच परसेंट की दर से जो S I होता है वो आपका होता है पंद्रह परसेंट का और C I आपका होता है पंद्रह point seven six two five percent का। और इस दोनों का अंतर मतलब S I और C I का जो अंतर होता है पाँच परसेंट की दर से तीन वर्ष के लिए वो आपको होता है zero point seven six two five percent. यह हो गया पाँच परसेंट की बात। अब बात करते हैं दस परसेंट की, ठीक है। यह दो दर दोस्तों क्वेश्चन में अक्सर देखने को मिलता है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग को याद होना चाहिए अंतर कितना का होता है और यह होता है कितना, ठीक है। तो दस परसेंट की दर से जो दो वर्ष का S I होता है वो आपको होता है बीस परसेंट का, ठीक है। और दो वर्ष का जो C I होता है दस परसेंट की दर से वो आपको होता है इक्कीस परसेंट का। और दोनों का अंतर आप लोग देख सकते हैं वन परसेंट का है, ठीक है। बीस और इक्कीस में कितना का अंतर है, वन का अंतर है। इसलिए यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं दस परसेंट की दर से दो वर्ष के C I और S I का जो अंतर होगा वो आपको होगा वन परसेंट का, ठीक है। और तीन वर्ष की बात करें तो तीन वर्ष का जो S I होता है दस परसेंट की दर से वो आपको होता है तीस परसेंट का और C I आपका होता है तैंतीस पॉइंट वन परसेंट का। और दोनों का जो अंतर होता है मतलब दस परसेंट की दर से तीन वर्ष के C I और S I का अंतर वो आप लोग कह सकते हैं थ्री पॉइंट वन परसेंट का होगा, ठीक है। तीस और तैंतीस पॉइंट वन में कितना का अंतर है, थ्री पॉइंट वन परसेंट का अंतर है। तो ये दोस्तों हो गया अंतर C I और S I का। तो पाँच परसेंट और दस परसेंट का जो दर है यह दोस्तों क्वेश्चन में अक्सर रिपीट होता है। तो ये दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए कितना होता है और दोनों का अंतर कितना होता है, ठीक है। तो इसे दोस्तों अगर हम लोग याद रखते हैं तो क्वेश्चन कम समय में बन जाता है, ठीक है। तो चलिए आप बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन जो आपको पूछा जाता है मतलब S I और C I के अंतर से वह किस टाइप के आते हैं और आप लोग को कैसे उसे बनाना है, ठीक है। आपके सामने आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें एक निश्चित राशि पर आठ परसेंट की दर से दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर आठ रुपया है, राशि ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको निकालना है राशि यानी मूलधन, ठीक है। आपको वह मूलधन बताना है जिसका दोस्तों दो वर्ष का जो अंतर है मतलब C I और S I का वह कितना का आठ रुपया का है। तो आपको बताना है प्रिंसिपल यानी मूलधन क्या है। समय पता है आपको दो वर्ष का और दर पता है आठ परसेंट का, ठीक है।
और C.I और S I का जो अंतर है वो आपको पता है आठ रुपया, ठीक है। यहाँ पर आपको निकालना है प्रिंसिपल यानी मूलधन, तो आप लोग आसानी से निकाल सकते हैं। आप लोग जानते हैं S I जो होता है यानी साधारण ब्याज जो होता है वो आपको होता है दर मल्टीप्लाई समय, ठीक है। तो समय आपको पता है दो बरस और दर आपको पता है आठ परसेंट, ठीक है। तो आठ परसेंट की दर से दो बरस का जो S I होगा वो आप लोग कह सकते हैं सोलह परसेंट का होगा। अब बात करते हैं C.I की। C.I आपको कैसे निकालना है, तो C.I निकालने के लिए मैंने आप लोग को बताया था पहले क्लास में दो वर्ष के लिए। तो जब भी दो वर्ष का केस होता है तो हम लोग करते हैं are square plus S I. तो यहाँ पर दोस्तों आपको आर मतलब दर का स्क्वायर करना है, तो रेट आपको पता है आठ परसेंट का, तो आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौंसठ, उसके बाद देना है दशमलव, ठीक है। फिर आपको निकालना होता है S I, ठीक है। तो S I दोस्तों आपको हो जाएगा सोलह परसेंट का। ये दोस्तों आपका C.I निकल गया, ठीक है। S I भी आपको पता हो गया, C.I भी आपको पता हो गया, और दोनों का करना अंतर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको अंतर पता है आठ रुपया का। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं दोनों का जो अंतर होगा वो आपको हो जाएगा छः पॉइंट चार परसेंट का, ठीक है। यह हो गया C.I और S I का अंतर, ठीक है। यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं जीरो पॉइंट छः चार परसेंट का जो अंतर है वो आपको पता है आठ रुपया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं जीरो पॉइंट छः चार परसेंट का जो मान होगा वो आपको होगा एट रुपया, क्योंकि यह भी आपका क्या अंतर है मतलब C.I और S I का, और यह भी आपको अंतर है C.I और S I का। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी मूलधन, ठीक है। आप लोग जानते हैं प्रिंसिपल जो होता है वो आपको होता है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको निकालना है प्रिंसिपल यानी हंड्रेड परसेंट का मान, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा एट बट्टा या आपको हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर चार दशमलव हटेगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा एक सौ। पुनः यहाँ पर आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान, तो मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से, ठीक है। यहाँ पर आपको हो जाएगा अठी अठी चौंसठ आठ, पुनः आपको हो जाएगा दो चौके आठ, या आपको हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ, दो से आपका हो जाएगा पचास दूना सौ, तो यहाँ से आपका जाएगा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, इस पर एक जीरो बिठा देना है, तो आपका आ गया बारह सौ पचास। आप लोग कह सकते हैं प्रिंसिपल जो होगा वो आपको हो जाएगा बारह सौ पचास रुपया। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका बीस हो जाएगा बारह सौ पचास रुपया। तो इसे दोस्तों आप लोग समझोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दूसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें कि इस मूलधन पर दस परसेंट की दर पर तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर छः सौ बीस रुपया होगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों वह मूलधन निकालना है जिससे क्या होगा, तीन वर्ष का जो अंतर होगा मतलब C.I और S I का वह होगा छः सौ बीस रुपया। तो आप लोग दोस्तों आसानी से मूलधन यानी प्रिंसिपल निकाल सकते हैं। आपको दोस्तों मैंने अभी पीछे बताया हूँ कि C.I और S I का जो अंतर होता है मतलब दस परसेंट की दर से तीन वर्ष का, वो आपका होता है थ्री पॉइंट वन परसेंट का, ठीक है। आप लोग अभी पीछे देखे हैं दस परसेंट की दर से जो तीन वर्ष का C.I और S I होता है, इस दोनों का जो अंतर होता है वो आपको होता है थ्री पॉइंट वन परसेंट का। तो परसेंट में आपको अंतर पता है थ्री पॉइंट वन परसेंट का, जबकि रियल में कितना छः सौ बीस रुपया है। तो यहाँ पर आपको निकालना हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। दोनों क्या अंतर है तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। आप लोग कह सकते हैं परसेंट में कितना है थ्री पॉइंट वन परसेंट का है, जबकि रियल में कितना छः सौ बीस है। तो दोनों अंतर है तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। आपको निकलना हंड्रेड परसेंट का मान इन प्रिंसिपल, क्योंकि कोई भी जो मूलधन होता है वो अपने आप में क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको निकालना हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है।
तो यहाँ से आपका जाएगा छः सौ बीस, या आपको जाएगा थ्री पॉइंट वन, मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से, ठीक है। दशमलव हटाएगा तो पुनः मल्टीप्लाई हो जाएगा दस से। यहाँ से आपका जाएगा इकतीस दूना बासठ यानी टू, तो टू पर दोस्तों आपका हो जाएगा फोर जीरो, यानी आप लोग कह सकते हैं बीस हज़ार, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका प्रिंसिपल आ गया बीस हज़ार। यही दोस्तों आपको निकालना था प्रिंसिपल यानी मूलधन। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका डी से हो जाएगा बीस हज़ार, ठीक है। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने तीसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें एक निश्चित राशि पर चार परसेंट वार्षिक दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज एक सौ चालीस रुपया है। समान राशि पर समान दर और समान अवधि के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको निकालना है C I और S I का अंतर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग जानते हैं कि प्रतिशत ब्याज जो होता है वो आपको होता है दर मल्टीप्लाई समय। तो दर पता है आपको चार परसेंट का और समय है दो वर्ष का, और यह ब्याज दोस्तों आपको पता है एक सौ चालीस रुपया, यानी आप लोग कह सकते हैं आठ परसेंट का जो मान है वो आपको पता है एक सौ चालीस रुपया, ठीक है। दर मल्टीप्लाई समय होता है आपका प्रतिशत ब्याज, यानी चार मल्टीप्लाई टू आपको हो जाएगा एट, और एट परसेंट का मान आप लोग कह सकते हैं एक सौ चालीस रुपया, क्योंकि यह भी क्या आपका प्रतिशत ब्याज है और यह भी आपका क्या प्रतिशत ब्याज है, तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं मूलधन यानी प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल आपका हो जाएगा एक सौ चालीस बट्टा में हो जाएगा एट, मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से। तो यहाँ से आपका हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ, या आपको हो जाएगा दो चौके आठ, दो से यहाँ से आपका हो जाएगा सत्तर, तो पच्चीस सत्तर आपको हो जाएगा एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर पर एक जीरो बिठा देना है तो आपका आ गया सत्रह सौ पचास। ये दोस्तों आपका प्रिंसिपल यानी मूलधन आ गया सत्रह सौ पचास। अब आपको निकालना चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं ऐसा है जो आपका हो जाएगा वो आपको हो जाएगा आठ परसेंट का, ठीक है। अब बात करते हैं C I की, ठीक है। तो C I के लिए हम लोग करते हैं सबसे पहले रेट का स्क्वायर, फिर करते हैं S I। तो यहाँ पर चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, उसके बाद करते हैं S I, तो S I आपका हो जाएगा एट परसेंट का। तो ये दोस्तों आपका C आ गया eight point one six percent का, ठीक है। और इस दोनों का अंतर आप लोग कह सकते हैं कितना होगा, zero point one six percent होगा। ये दोस्तों दोनों का अंतर आ गया मतलब C I और S I का। और यहाँ पर आपको मूलधन पता है सत्रह सौ पचास रुपया, तो सत्रह सौ पचास रुपया का आपको निकाल लेना है zero point one six percent कितना आता है। तो चलिए दोस्तों अब इसे मिटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप लोग मूलधन निकालें सत्रह सौ पचास, ठीक है। और दोनों का जो अंतर है वह पता है zero point one six percent का, तो zero point one six percent का बट्टा में हो जाएगा सौ, पुनः दशमलव हटाइएगा तो बट्टा में हो जाएगा आपका सौ। तो यहाँ से आपका जीरो से जीरो खत्म, यहाँ से आपका जाएगा पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर, या आपको जाएगा पच्चीस चौकी एक सौ, पुनः हो जाएगा चार चौकी सोलह नहीं चार, या आपको जाएगा टू, या आपको जाएगा फाइव। तो यहाँ पर आपका संख्या बचा सेवन, मल्टीप्लाई हो जाएगा टू, तो आपको जाएगा सात दूना चौदह, बट्टा में आपको हो जाएगा फाइव। यहाँ से आपका जाएगा पाँच दूना दस, पंद्रह अट्ठा चालीस, मतलब दो रुपया अस्सी पैसा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका इस जगह दो रुपया अस्सी पैसा, ठीक है। आप लोग कह सकते हैं C I और S I का जो अंतर होगा वो आपको होगा दो रुपया अस्सी पैसा का, ठीक है। तो यही दोस्तों आपको निकालना था दोनों का अंतर। तो इसे दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपके सामने चौथा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें किसी धनराशि पर चार परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष पर प्राप्त साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर आठ रुपया है, वह राशि ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको निकालना है राशि यानी मूलधन, ठीक है। आपको बताना है कि प्रिंसिपल क्या है, जिसका दोस्तों चार परसेंट की दर से दो वर्ष का S I और C I का जो अंतर है वो आपको पता है आठ रुपया का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्रिंसिपल यानी मूलधन बताना है। तो यहाँ पर आप लोग सबसे पहले S I निकालिए कितना होता है। तो S I दोस्तों आपका चार परसेंट की दर से दो वर्ष का कितना होगा, आठ परसेंट का होगा। तो यह दोस्तों आपका हो गया S I, ठीक है। अब बात करते हैं C I की। तो C I निकालने के लिए सबसे पहले करते हैं आर स्क्वायर, मतलब दर का स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह। उसके बाद करते हैं S I, तो S I आपका है आठ परसेंट का, तो ये आपका हो गया eight point one six percent का C I। और इस दोनों का अंतर आपको निकालना है, तो दोनों का अंतर आप लोग कह सकते हैं zero point one six percent का होगा, ठीक है। तो यह दोनों का अंतर है दोस्तों परसेंट में, और रियल में आपको पता है आठ। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं zero point one six percent का जो अंतर है वो आपको पता है आठ का, ठीक है। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी प्रिंसिपल, जिसे हम लोग कहते हैं मूलधन, ठीक है। तो यहाँ से आपका जगह एट बट्टा में आपको जगह zero point one six multiply कर देना हंड्रेड, पुनः दशमलव बटेगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ से आपको निकल जाएगा हंड्रेड परसेंट का मान, या आपको जगह आठ दूना सोलह नहीं टू, टू से आपको जगह पचास और पचास पर आपका डबल जीरो, तो आप लोग कह सकते हैं पाँच हज़ार, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका प्रिंसिपल यानी मूलधन आ गया पाँच हज़ार का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका डी से हो जाएगा पाँच हज़ार, ठीक है। तो इसे दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने पाँचवा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें पंद्रह हज़ार रुपया की राशि पर आठ परसेंट प्रति वर्ष की दर से दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर ज्ञात करें। तो यहाँ पर राशि पता है आपको कितना पंद्रह हज़ार, और आपको दर पता है कितना का आठ परसेंट का, और समय पता है दो वर्ष, ठीक है। तब दोस्तों आपको निकालना है C I और S I का अंतर की अंतर कितना का होगा। तो यहाँ पर आप लोग सबसे पहले S I और C I का अंतर निकाल लीजिए, रियल में कितना होता है, ठीक है। S I और C I का जो अंतर होगा, तो S I के लिए आप लोग जानते हैं दर मल्टीप्लाई समय होता है, तो आठ परसेंट की दर से दो वर्ष को जैसा होगा वो आपको हो जाएगा सोलह परसेंट का। अब बात करते हैं C I की, तो C I के लिए सबसे पहले करते हैं आर स्क्वायर, तो आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौंसठ। उसके बाद करते हैं S I, तो S I आपका सोलह परसेंट का, तो सोलह पॉइंट सिक्स फोर परसेंट का आपका आ गया C I, ठीक है। और इस दोनों का अंतर आपको निकालना है, तो दोनों का अंतर हो जाएगा जीरो पॉइंट छः चार परसेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको C और S I का अंतर पता है परसेंट में कितना है, जीरो पॉइंट छः चार परसेंट है। तो आपको निकाल लेना है पंद्रह हज़ार का जीरो पॉइंट छः चार परसेंट कितना आता है। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा पंद्रह हज़ार, इसका निकालना है जीरो पॉइंट छः चार परसेंट। तो यहाँ से आपका दशमलव बटेगा तो बट्टा में हो जाएगा सौ। तो यहाँ पर आपका परसेंट से डबल जीरो खत्म, पुनः जीरो से जीरो खत्म, ये आपको हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, यहाँ से आपका जगह पाँच दूना दस, यहाँ से आपका जगह बत्तीस, तो संख्या बचा आपका बत्तीस मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री, तो बत्तीस तिया आपको हो जाएगा छियानवे, ठीक है। तो आप लोग कह सकते हैं दोनों का अंतर कितना होगा, छियानवे रुपया का होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका बीस हो जाएगा छियानवे रुपया। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपके सामने छठा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें दो साल के लिए पाँच परसेंट की ब्याज दर पर चार सौ रुपया का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको निकालना है C.I और S I का अंतर, ठीक है। आपको समय पता है दो साल, दर पता है पाँच परसेंट का और राशि मतलब मूलधन जो पता है वह पता है चार सौ रुपया। तो अभी दोस्तों आप लोग पीछे सीखे हैं दो साल का जो C.I और S I का अंतर होता है मतलब पाँच परसेंट की दर से दो साल का वो आपको होता है zero point two five percent का, ठीक है। पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष का C.I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है zero point two five percent का। तो यहाँ पर आपको दोस्तों चार सौ का निकाल लेना है zero point two five percent. तो यहाँ से दस बटेगा तो बट्टा में आपको हो जाएगा सौ, प्रतिशत से आपका डबल जीरो खत्म, पुनः हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ, चार से चार खत्म। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं वन। तो ये आपका C.I और S I का अंतर आ गया एक रुपया का। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका डी से हो जाएगा एक रुपया। तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने सातवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें दो हज़ार रुपया पर दो वर्षों के लिए दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको C.I और S I का अंतर निकालना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समय पता है दो साल का और दर पता है दस परसेंट का, ठीक है। और मूलधन यानी प्रिंसिपल जो है वो आपको पता है दो हज़ार रुपया। तो यहाँ पर आप लोग आसानी से निकाल सकते हैं। आपको मूलधन यानी प्रिंसिपल पता है दो हज़ार रुपया, इसका निकाल लेना है कितना, दस परसेंट की दर से दो वर्ष का C.I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है वन परसेंट का, ठीक है। आप लोग पीछे सीख चुके हैं दस परसेंट की दर से दो वर्ष का C.I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है वन परसेंट का। तो यहाँ पर आपका परसेंट से डबल जीरो खत्म, तो आपका आ गया बीस रुपया। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका सी से हो जाएगा बीस रुपया, ठीक है। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने आठवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें किसी राशि पर पाँच परसेंट की ब्याज दर से दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर दो रुपया है, मूल राशि ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको समय पता है दो साल और ब्याज का जो दर है वह पता है पाँच परसेंट का, ठीक है। और दोनों का अंतर मतलब C.I और S I का जो अंतर है वह पता है आपको कितना का, दो रुपया का। तो आपको निकालना है मूल राशि यानी प्रिंसिपल। तो अभी दोस्तों आप लोग पीछे देखें पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष का C.I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है zero point two five percent का, ठीक है। C.I और S I का जो अंतर होता है पाँच परसेंट की दर से वो आपको होता है zero point two five percent का, कब, दो वर्ष की किस्त में, ठीक है। तो यह दोस्तों प्रतिशत में अंतर हो गया zero point two five percent का, जबकि रियल में कितना है दो है। तो यहाँ से आप लोग कर सकते हैं दशमलव बटेगा तो यहाँ पर आपको हो जाएगा डबल जीरो। तो यहाँ पर आपको कर देना चार से मल्टीप्लाई तो आपका जाएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको कर देना चार से मल्टीप्लाई तो आपको हो जाएगा आठ सौ। आप लोग कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट का जो मान होगा वो आपको होगा आठ सौ रुपया, यानी ये आपका प्रिंसिपल यानी मूलधन आ गया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका सी से हो जाएगा आठ सौ रुपया। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने नौवां क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन आपसे करें तीन वर्षों के लिए पाँच परसेंट की ब्याज दर से आठ हज़ार पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको समय पता है तीन वर्ष का, ठीक है, और दर जो पता है वो आपको पता है पाँच परसेंट का। तो अभी दोस्तों आप लोग पीछे सीखे हैं पाँच परसेंट की दर से तीन वर्ष का C.I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है zero point seven six two five percent का, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका पाँच परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर आ गया कितने का, तीन वर्ष का, ठीक है।
तो यहाँ पर दोस्तों आपको अंतर पता हो गया, पाँच परसेंट की दर से तीन साल का C I और S I का जो अंतर होता है वो आपको होता है zero point seven six two five percent का, ठीक है। और यहाँ पर आपको मूलधन कितना पता है, मूलधन पता है आपको आठ हज़ार, ठीक है। इसका निकाल लेना है आपको zero point seven six two five percent. तो यहाँ पर आपका दशमलव बटेगा तो बट्टा में आपको हो जाएगा वन पर फोर जीरो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से इसे सोल्व कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका परसेंट से डबल जीरो खत्म, पुनः आपका जीरो से जीरो खत्म, तो यहाँ से आपका जगह पच्चीस चौके एक सौ यानी चालीस, यहाँ से आपका जगह पच्चीस तिया पचहत्तर, पुनः आपको जगह पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यानी आपका हो जाएगा तीन सौ पाँच, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। पुनः आपको हो जाएगा पन्नू अट्ठाईस चालीस, यहाँ से आपका जगह छः पंचे तीस, पुनः हो जाएगा पचका पाँचे यानी इकसठ, पुनः यहाँ पर आपको आठ से आठ खत्म हो जाएगा, तो संख्या बचा आपका इकसठ, ठीक है। आप लोग कह सकते हैं चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का जो अंतर होगा वह होगा आपका इकसठ रुपया का। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका ए सी हो जाएगा इकसठ रुपया। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। का किसी निश्चित राशि पर दो वर्षों के लिए पंद्रह परसेंट समान वार्षिक ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच एक सौ अस्सी रुपया का अंतर है, निश्चित राशि ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको समय पता है दो वर्ष और दर पता है पंद्रह परसेंट का, ठीक है। और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का जो अंतर है वो आपको पता है एक सौ अस्सी रुपया। तो आपको निकालना है निश्चित राशि यानी मूलधन। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले निकाल लेना है ऐसा है, ठीक है। तो ऐसा है दोस्तों आप लोग जानते हैं दर मल्टीप्लाई समय होता है। तो यहाँ पर आपको दर पता है पंद्रह परसेंट का, समय पता है दो साल का। तो ऐसा है दोस्तों आपका जगह तीस परसेंट का, ठीक है। अब बात करते हैं C.I की। तो C.I के लिए सबसे पहले करते हैं दर का स्क्वायर। तो पंद्रह का स्क्वायर आपको हो जाएगा दो सौ पच्चीस, लेकिन हम लोग लिखते हैं दो अंक में। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा टू फाइव। उसके बाद करते हैं S I, तो S I आपका हो जाएगा पंद्रह दूना तीस, बचा आपका टू, तो आपको हो जाएगा तीस दो बत्तीस, यानी बत्तीस पॉइंट टू फाइव परसेंट आपका आ गया C.I. तो यहाँ पर आपको S I भी पता है और C.I भी पता है, आपको निकाल लेना है दोनों का अंतर। यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं दोनों का जो अंतर होगा वो आपको होगा two point two five percent का। और यहाँ पर आपको अंतर पता है कितना का, एक सौ अस्सी रुपया का। तो परसेंट पे आपको अंतर पता है two point two five percent का, जबकि रियल में कितना एक सौ अस्सी का है। तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं निश्चित राशि। आप लोग कह सकते हैं two point two five percent का जो मान है वो आपको पता है एक सौ अस्सी रुपया, आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी मूलधन। तो यहाँ से आपका जो एक सौ अस्सी बट्टा में आपको two point two five multiply कर देना हंड्रेड से, पुनः दशमलव हटेगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड से, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो पच्चीस चौकी एक सौ पच्चीस नौ आपको हो जाएगा दो सौ पच्चीस, पुनः हो जाएगा नौ दूना अठारह यानी बीस। यहाँ से आप लोग कह सकते हैं आपको हो जाएगा चार दूना आठ, आठ पर आपका हो जाएगा ट्रिपल जीरो यानी आठ हज़ार, यानी बीस मल्टीप्लाई चार मल्टीप्लाई आपका हो जाएगा सौ, तो आपका आ गया आठ हज़ार। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका सी से हो जाएगा आठ हज़ार, ठीक है। आप लोग कह सकते हैं वह मूलधन प्रिंसिपल कितना का आठ हज़ार का है। तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे। और यह दोस्तों आखिरी क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने C.I का चार क्लास कंप्लीट किए हैं। आपको दोस्तों हर एक क्लास को बारीकी से देखना चाहिए, क्योंकि हर एक क्लास में हम लोग एक नया टाइप के क्वेश्चन को सीखते हैं। तो आपको जरूरी है कि कंप्लीट क्लास देखना चाहिए, वह भी दोस्तों शुरू से, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग चार क्लास को समझें, तो इसे दोस्तों आप लोग पहले प्रैक्टिस कीजिए, फिर दोस्तों अगले क्लास में इसे आगे देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगर दोस्तों आप लोग इस क्लास को समझें और आपको लगता है कि हम लोग इस चैनल के माध्यम से सीख सकते हैं, तब दोस्तों आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी के आइकन को दबाइए। इससे आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, एक भी क्लास मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।